Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. जैसा कि लास्ट वीडियो में हम लोगों ने डिफरेंशियल इक्वेशन का फर्स्ट चैप्टर ख़त्म कर लिया है। अब आप लोगों से सिर्फ क्वेश्चंस आप लोगों को पूछने हैं और हमें कुछ आंसर्स करने हैं। वैसे टेलीग्राम में चैनल पे आप लोग क्वेश्चंस भेज रहे हो, कुछ लोगों ने भेजा भी है और मैं उसका आंसर दे दिया है। और भी किसी को लगता है अगर वो एक्सरसाइज लगाता है तो वो पूछता रहेगा। हम लोगों ने Mechanics का एक पार्ट जो स्टैटिक्स है उसका एक चैप्टर ख़त्म कर लिया है, ठीक है। डिफरेंशियल इक्वेशन का एक चैप्टर ख़त्म कर लिया है। अब we are moving on the second part of mechanics which is dynamics. Dynamics का फर्स्ट चैप्टर आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर क्या है आपका? काइनेमेटिक्स। तो चलिए आज थोड़ी थोड़े uh, कुछ सिंपल से कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं और उससे हम लोग चैप्टर को लीड करेंगे और चैप्टर और अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो चलिए मूव करते हैं टॉपिक की तरफ, ठीक है। टॉपिक का जो नेम है Dynamics का मतलब क्या होता है, चलिए समझते हैं। सबसे पहले तो व्हाट इट डज मीन कि Dynamics का क्या मतलब होता है। हम वो सारे ऑब्जेक्ट्स पे बात करेंगे। All those objects are written and read over here as which are in motion. जितने भी हमारे मोशन में ऑब्जेक्ट्स होंगे उन पे यहाँ पे बात होगी कि उनमें कितने तरीके के फोर्सेस अप्लाई हो रहे हैं, उनमें मोशन कैसा हो रहा है। अभी तक जो स्टैटिक्स में हम लोगों ने चैप्टर पढ़ा था उसमें बॉडी एट रेस्ट थी, बट अब यहाँ पर बॉडी रेस्ट में नहीं होगी, यहाँ पर we has some value. वहाँ पे वी की वैल्यू ज़ीरो हुआ करती थी, वहाँ पे रेस्ट पे होती थी, बट यहाँ पे वी के पास कोई ना कोई एक वैल्यू होगी, एक स्पीड होगी, ठीक है। और स्पीड कैसे कैसे होती है भाई? स्पीड के लिए पहले आपके पास एक डिस्टेंस कवर करनी चाहिए विद रिस्पेक्ट टू टाइम, और स्पीड के साथ साथ यहाँ पे हमें एक्सेलरेशन भी पढ़ना है कि कभी आपकी स्पीड बढ़ जाती है, कभी कम हो जाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़नी है। इस पूरे Dynamics में डायना का मतलब ही होता है विच इज़ इन मोशन, ठीक है। और हम लोग काइनेमेटिक्स में क्या पढ़ने वाले हैं? काइनेमेटिक्स में हम वो सारे ज्योमेट्री वो सारी ज्योमेट्री पढ़ने वाले हैं, वो सारे कर्व्स पढ़ने वाले हैं जो हमारा एक पार्टिकल परफॉर्म करता है। अगर पार्टिकल ने कोई एक फंक्शन क्रिएट किया कि कहीं किसी दो पॉइंट से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे वो पहुंचा, चाहे वो स्ट्रेट लाइन में पहुंचा, चाहे वो घूम फिर करके कैसे भी पहुंचा, किसी भी तरीके से, तो ये जो आ, उसने ज्योमेट्री आपके सामने बनाई है, इस ज्योमेट्री को हम काइनेमेटिक्स में रखते हैं। और इसका जो सेकंड चैप्टर है आपका Dynamics का, जिसे काइनेटिक्स बोलते हैं, उसमें एग्जैक्ट आपका मोशन होता है, ठीक है। एग्जैक्ट मोशन दिखाता है कि कि भाई एक बाइक स्टार्ट हुई यहाँ से किसी दूसरे पॉइंट तक एक बाइक आपकी मोटरसाइकिल गई, तो वो आपको दिखती है। बट उस बाइक ने जो कर्व बनाया, वो कर्व का जो हम लोग कर्व की हम लोग स्टडी करते हैं वो काइनेमेटिक्स में करते हैं। काइनेटिक्स में एग्जैक्टली देखते हैं और काइनेमेटिक्स में उसका कर्व ड्रॉ करते हैं और उस कर्व से उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं आगे के पॉइंट की।
देखिए, अब यहाँ पे जो हम लोग मोशन पढ़ेंगे वो दो तरीके के फ्रेम्स पे बात करेंगे। देखिए, दो तरीके से मोशन यहाँ पढ़ना है अपने को। सबसे पहला जो मोशन होगा, motion in a straight line, ठीक है, इन अ स्ट्रेट लाइन। जब आपका, आपके ऑब्जेक्ट ने एक कर्व ड्रॉ किया हो और वो कर्व एक स्ट्रेट लाइन बना हो, उस पर मोशन की बात करेंगे। और एक बात करेंगे motion in a plane. अब देखिए, प्लेन में तो भाई प्लेन कैसा प्लेन होता है? प्लेन एक्स वाई प्लेन भी हो सकता है, वाई जेड प्लेन भी हो सकता है, जेड एक्स प्लेन भी हो सकता है। तो यार मेनली हम लोग अभी टू डी की बात कर रहे हैं तो एक्स वाई प्लेन ही ले लेते हैं। एक्स वाई प्लेन पे आपको पता है दो तरीके के मोशन होंगे, मोशन ऑन एक्स एक्सिस और मोशन ऑन तो, अ, मोशन ऑन वाई एक्सिस, दोनों पे बात होगी। तो इसमें जो स्ट्रेट लाइन है, हालांकि ये पॉइंट वन से ही ये पॉइंट टू बनता है, ठीक है, जैसे एक्स एक्सिस की मदद से ही वाई एक्सिस बनती है, वैसे ही आपका एक स्ट्रेट लाइन से मोशन जो होता है वही प्लेन मोशन प्लेन में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो फर्स्ट पॉइंट है अपना, which is motion in a line, straight line, उसकी बात करते हैं। बहुत ही सिंपल से कॉन्सेप्ट है। जब आप स्ट्रेट लाइन की बात करते हो तो वही सिंपल सिंपल हमारे फॉर्मूलेज होते हैं, like, uh, speed is equal to distance upon time. इस टाइप के जितने भी आपने फॉर्मूले पढ़े हुए हैं वो इसी की बात करते हैं। ये कोई बहुत नई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। Let's say देखिए बात करते हैं, अगर मैंने कोई ऑब्जेक्ट लिया, ठीक है, और उसने वो कहाँ से कहाँ तक गया, वो स्टार्ट उसने मोशन किया किसी पॉइंट, लेट से पी से, पी पॉइंट से वो आगे बढ़ रहा है, आ, बीच में मैंने एक क्यू पॉइंट लिया और एक मैंने आर पॉइंट ले लिया, ठीक है। अब मैं कुछ डिस्टेंस आपको बताता हूँ, ठीक है। पी से स्टार्ट किया था, मान लेते पी से क्यू तक का जो डिस्टेंस है वो एक्स एक्सिस पे ले लिया मैंने और उसकी डिस्टेंस एक्स ले ली, ठीक है। और क्यू से जब वो आर गया, मैंने आर को काफ़ी दूर बनाया, मैं आर को थोड़ा सा पास बना देता हूँ। आर को पास क्यों बना रहा हूँ अब ये आपको समझ में आ जाएगा, ये आर पॉइंट है, ठीक है। अब ध्यान सुनिएगा, जो आपका आर पॉइंट है वो क्यू से बहुत ही कम डिस्टेंस पे है, मतलब आप समझ लीजिए यहाँ से यहाँ तक कि अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ, बहुत छोटी डिस्टेंस है, और बहुत छोटी डिस्टेंस को मैंने एक्स एक्सिस पे अगर ड्रॉ किया है तो उसे मैं डेल्टा एक्स बोलूँगा। डेल्टा बहुत छोटी वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है, मतलब ये इतनी कम, अ, वैल्यू है कि अगर मैं आपसे बात करूँ हंड्रेड किलोमीटर्स की बात करूँ और उस पर बात करूँ वन मीटर चलने की बात करूँ, तो हंड्रेड किलोमीटर्स के सामने वन मीटर तो बहुत कम लेंथ है।
तो हंड्रेड किलोमीटर के सामने अगर डेल्टा एक्स की बात करूँगा तो वो delta x is equal to one metre को ले सकता हूँ मैं, ठीक है। बहुत छोटी वैल्यू है, बड़ी वैल्यू के सामने से छोटा कर दिया गया है। तो ये छोटी वैल्यूज़ की बात क्यों की जा रही है? छोटी वैल्यूज़ की बात करने से ये फ़ायदा होता है कि एग्जैक्टली जो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं उनको हमारा ग्राफ टच कर रहा है कि नहीं, इसलिए छोटी छोटी वैल्यूज़ की बात की जाती है, ठीक है। और एक बात लेते हैं, लेट से यहाँ से यहाँ तक आने में आपको एक्स डिस्टेंस आपने कवर की और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो इसने टी टाइम लिया लेट से यहाँ से यहाँ तक आने में, ठीक है। और जब आप डेल्टा एक्स डिस्टेंस ले रहे थे तो उसी समय आपका जो टाइम लगा वो डेल्टा टी टाइम लगा, ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका जो v होता है वेलोसिटी या स्पीड बोल लो आप, तो वो क्या होता है, वो speed is equal to distance upon time होता है। तो डिस्टेंस अगर मैं छोटे से डिस्टेंस की पार्ट की बात करूँ, क्योंकि बहुत बड़ी डिस्टेंस की बात नहीं करनी होती है, छोटी छोटी डिस्टेंस की बात करनी होती है, ठीक है। तो अब बॉडी आपकी मोशन में है, मैंने डेल्टा टी लिया है और डेल्टा टी की वैल्यू को मैं बहुत कम ले रहा हूँ। मतलब अगर मैं कहूँगा कि बॉडी कोई एक मोशन में है, यहाँ से यहाँ तक जा रही है, तो ये कैसे पता चलेगा कि वो मोशन में है? कैसे मैं कहूँगा कि ये Dynamics का पार्ट है? मैं क्या करूँगा, मैं एक बहुत छोटे छोटे यूनिट ऑफ टाइम लूँगा, ठीक है, कि भाई t is equal to eight second से नाइन सेकेंड के बीच में वो देखें उसका मूवमेंट हो रहा है कि नहीं। तो आप सिंपल सा यही देखोगे कि उसने अपने प्लेस को अगर बदल दिया है, एक जगह से दूसरी जगह आप देख पा रहे हो उसे, तो आप कह दोगे बॉडी इज़ इन मोशन, ठीक है। तो वो बहुत छोटा सा डिस्टेंस देखने की ज़रूरत होती है। क्यों छोटा डिस्टेंस, क्यों बड़ा नहीं देख सकते? सीधी सी बात है, जितने भी हम लोग सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसमें बहुत ज़्यादा आप वैल्यू लगा करके छोटा सा रिटर्न दे रहे हो तो ये समाज को नहीं चाहिए। छोटा सा वैल्यू लगा करके बड़ा आप कुछ करके दिखाते हो तो वो समाज को एक्सेप्टेड है। जैसे पता चला कोई इन्वेंशन किया आपने और उसमें बहुत लाखों रुपए खर्च हो गए और उसके बाद वो बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं बनी। लेकिन हाँ, जैसे बात कर लूँ आप, जैसे पोलियो की वैक्सीन थी, तो अगर वो बहुत महँगी मटेरियल से बनती तो क्या फ़ायदा था, है ना। वो बहुत सस्ते मटेरियल से बन गई तो इसलिए वो क्या हो गई, समाज के लिए हेल्पफुल हो गई। तो यानी हमेशा हम लोग को वो चीज़ पे बात की जाती है जो सबसे छोटी हो और रिटर्न हमें ज़्यादा दे। तो यहाँ पर जब हम लोग इसकी बात करते हैं v is equal to delta x upon delta t, तो यहाँ पे एक लिमिट का कॉन्सेप्ट आता है। लिमिट आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ी होगी। और डेल्टा टी यानी टाइम जो ले रहे हैं वो लगभग ज़ीरो ले रहे हैं, ऑलमोस्ट ज़ीरो। तो जब इसकी बात हो जाती है, जब आप इसमें वैल्यू रख देते हो तो ये हमारी वेलोसिटी को दे देता है, ठीक है, वेलोसिटी या फिर स्पीड को दे देता है, ठीक है। वेलोसिटी और स्पीड में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है, कि अगर आप घूम फिर के जा रहे हो तो उसे डिस्टेंस बोलते हैं और आप स्ट्रेट जा रहे हो तो उसे डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। उसी के उसी के नाम को लेकर के वेलोसिटी और स्पीड लिया गया। अब यहाँ पे सिंपल आप स्पीड समझिए, एक ही बात है, ठीक है। तो जो v का फॉर्मूला कहा जाए तो limit delta t tends to zero delta x upon delta t होगा, ठीक है। देखिए अब जो हम लोगों ने अभी फॉर्मूला ये पढ़ा, v is equal to limit delta t tends to zero और delta x upon delta t। यहाँ पे t को हम लोगों ने बहुत छोटा लिया है जानबूझ करके कि हम लोग बस खाली ये बता पाएँ कि वो मोशन में है या नहीं। इसी को हम लोग कन्वर्ट करके d x upon d t लिख देते हैं, जहाँ पे d क्या होता है, d होता है डिफरेंस या डिफरेंशिएशन, आप लोगों ने पहले पढ़ा है। इसको एक और वर्ड हम ले सकते हैं। आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में एक चैप्टर पढ़ा था, डिफरेंशिएशन का यूज़ था वो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, उसमें आपने पढ़ा था रेट ऑफ चेंज। तो ये एक तरह का रेट ऑफ चेंज है, ये जो वेलोसिटी आपकी या स्पीड है, रेट ऑफ चेंज है ये, rate of change of x with respect to time. इसका मीनिंग क्या है, जब आपसे कहा जाता है rate of change of x यानी डिस्टेंस के का रेट चेंज बताओ विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो यही आपकी डेफिनेशन होती है। तो rate of change of x यानी rate of change of distance with respect to time जब भी होता है, इसे ही आप क्या बोलते हो, वेलोसिटी, ठीक है। और अगर ये स्ट्रेट है तो वेलोसिटी है, अगर वेलोसिटी या स्पीड दोनों ही बात कही जा सकती है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे एक नोटेशन और है, इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो, x के ऊपर एक डॉट लगा दो ऐसे करके, तो इसका मतलब ही हो जाएगा पहले से ही कि x डॉट कहीं लिखा हुआ मिलेगा तो उसको आप समझ के रखिएगा कि d x upon d t है, विद रिस्पेक्ट टू टाइम से डिफ्रेंशिएशन हुआ है, ठीक है। और इसे ही क्या बोलते हैं आप, स्पीड। अब इसे स्पीड बोल लो, वी चाहे लिख लो चाहे एक्स डॉट लिख लो, दोनों का मतलब एक ही है। अच्छा, यहीं पर एक छोटी सी बात आती है यूनिफॉर्म स्पीड की। अगर बाई चांस आप सोचिए थोड़ा सा यूनिफॉर्म स्पीड बना पाना आपके लिए तो मुश्किल होगा। यूनिफॉर्म स्पीड क्या होती है, नाम में ही क्लियर है, क्लियरिटी नाम में ही दिया है। यूनिफॉर्म स्पीड देखिए, जब भी आपने ऐसा रखा कि थ्रू आउट मोशन, मतलब आप ट्रेवल कर रहे हो और आपका एक्सेलरेटर एकदम परफेक्टली एक ही जगह पे है, ठीक है, तो ऐसे केस में आपने एक्सेलरेटर जो भी एक्सेलरेशन है वो एकदम कांस्टेंट रखा हुआ है। अगर एक्सेलरेटर एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट है, अगर ये एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट है तो कोई दिक्कत नहीं पड़ती। तो ऐसे केस में आपने एक्सेलरेटर जो है वो कांस्टेंट रखा हुआ है, ना कम कर रहे हो ना ज़्यादा करो। हालांकि ऐसा हो नहीं सकता, कभी ट्रैफिक है, कहीं आपने तेज़ कर दिया कभी कम कर दिया, लेकिन अगर आप कांस्टेंट कर पाए बाई चांस, तो ऐसे में जो स्पीड बनती है वो यूनिफॉर्म स्पीड बनती है। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसी हर जगह, ठीक है। तो ये क्लियर है आपको। अब इसका इसी का अगला पॉइंट है, जो इसी का छोटा सा पॉइंट है, एक्सेलरेशन ऑन स्ट्रेट लाइन। देखिए उसको भी देखते हैं।
देखिए अब बात आती है एक्सेलरेशन की। तो एक्सेलरेशन को आप ए से शो कर सकते हो और ये कोई बहुत नया फॉर्मूला नहीं है, बस आपको क्या करना होता है, एक्सेलरेशन जो होता है वो चेंज इन वेलोसिटी होता है, ठीक है। Change in velocity, let's say कि बाद की वेलोसिटी we to है और पहले की वेलोसिटी we one है, और विद रिस्पेक्ट टू टाइम, जैसे आपने उसमें एक्स में किया था कि एक्स का चेंजमेंट था, वहाँ पे भी आप x two minus x one लिख सकते थे, कोई बात नहीं है। तो अगर जब आप चेंज कर रहे हो तो इसे आप क्या लिख सकते हो भाई, बिल्कुल उसी के तरीके, कैसे, limit delta t tending to zero और ऊपर आप डेल्टा we लिख सकते हो, delta v by delta t, ठीक। तो अब ऐसे में हम क्या लिख सकते हैं इसे, आप इसे एक तरीके से d v upon d t भी तो लिख सकते हो, है कि नहीं। और साथ ही साथ d v upon d t को आप खुद जानते हो कि अगर a is equal to d v upon d t है, v को आप क्या लिखते हो, थोड़ी देर के लिए मैं d बाई डी टी को अलग करके v की जगह पे d v by sorry d x by d t लिख सकता हूँ, हाँ बिल्कुल। और इसे आप d two x by d t two भी लिख सकते हो, दो बार differentiation of x with respect to t. और इसे आप एक बारी ऐसा लिखना जान चुके हो, एक्स पर एक डॉट होगा इसका मतलब वेलोसिटी है या स्पीड है, लेकिन अगर दो डॉट लगा दिया तो इसका मतलब क्या है, एक्सेलरेशन है, ठीक है। इसका एक और फॉर्मूला होता है एक्सेलरेशन का, वो भी चलिए देख लेते हैं क्या है। देखिए इसी ए को मैंने लिख क्या लिखा, d v by d t. एक काम करते हैं, देखिए हम यहाँ पर इसे d v by d x से मल्टीप्लाई और डी मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, नीचे डिवाइड कर दे रहे हैं और डी एक्स से ऊपर मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, और डी वी के अपॉन में डी एक्स कर दे रहे हैं और डी टी के न्यूमरेटर में डी एक्स कर रहे हैं, तो कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा। चाहो तो आप डी एक्स से डी एक्स को कैंसिल कर सकते हो, वापस से d v upon d t आ जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं करना है, कोई नया आपको एक, एक फॉर्म मिलेगा, वही मैं बताना चाह रहा हूँ। फॉर्मूला आपको ये भी याद होना चाहिए, एम सी क्यू पर्पज़ पे ये बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो, तो अब ज़रा ध्यान से देखिए, d x upon d t के प्लेस पर आप इसको क्या लिख सकते हैं, वी लिख सकते हैं, तो लिख लेते हैं। वी को मैं आगे कर दे रहा हूँ और ये d v by d x हो गया। तो यानी अगर आप थोड़ी देर से थोड़ी देर के लिए याद रखिए तो जो हमारा एक्सेलरेशन है उसका फॉर्मूला जो है वो एक तो यह है ही एक्स डबल डॉट, या यूँ कह लें कि एक्स को दो बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू टी, या वी को एक बार टी के रिस्पेक्ट में कर दीजिए, वही बात है। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि वी का जो भी फॉर्मूला होगा अगर एक्स के रूप में है, वी का जो फंक्शन है या कर्व है वो एक्स के रूप में है, तो आप ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर लीजिए कि उसको एक्स के रिस्पेक्ट में पहले डिफ्रेंशिएट कर लीजिए और वी का मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो ये दो तीन तरीके हैं आपके acceleration on straight line find out करने के, ठीक है। चलिए देखिए अब नेक्स्ट पॉइंट है अपना मोशन इन प्लेन, उस पर बात करते हैं। चलिए देखते हैं। देखिए अब बात हो रही है motion in a plane, एक प्लेन पे बात हो रही है। तो प्लेन भाई हम, अ, मैं एक्स और वाई एक्सिस वाला एक प्लेन बना ले रहा हूँ। This is X axis and this is Y axis, ठीक है। जब आप प्लेन पे, अ, मोशन करते हो तो आप फ्री होते हो, स्ट्रेट लाइन में तो स्ट्रेट चलना पड़ता है, प्लेन में आप किसी भी डायरेक्शन में जा सकते हो। लेट से अगर आपने मोशन किया कुछ इस टाइप से, इस तरीके से मुड़ गए, ठीक है, और ये कर्व बन गया, ठीक। अब ये कर्व अगर बन गया है और आपने स्टार्ट यहाँ से किया है तो आप इसको चाहो तो एक स्ट्रेट लाइन से भी ऐड कर सकते हो। आपका मोशन लेकिन यहाँ से यहाँ तक है, पी से आप कहाँ गए, क्यू तक गए, ठीक, पी से आप क्यू तक गए, या फिर पी, अ, पी से आप मान लेते हैं यहाँ पहले एक पॉइंट यहाँ भी ले लेता हूँ, लाइक, हम्म, एक आर पॉइंट यहाँ ले लेता हूँ, ठीक है। पी से आर गया, फिर आर से क्यू गया, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इस आर पे, आर से हम इसको क्यू को भी ऐड कर लेते हैं, इस तरीके से डॉटेड में ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ से एक परपेंडिकुलर भी ड्रॉ कर दे रहा हूँ ऐसे करके, और इसे स्ट्रेट इसे मिला देता हूँ। क्यों मिला रहा हूँ, जिससे कि एक हमारा ट्रायंगल बन जाए, ठीक है। अच्छा, इसे कुछ नाम दे देता हूँ, लाइक टी दे देता हूँ नाम, ठीक। तो आप ज़रा इसको अगर देखें तो ये हमने मोशन तो टू डी में किया है, है ना, टू डी प्लेन मतलब ही टू डी होता है, लेकिन इसको हम लोग टू, टू पार्ट्स में डिफाइन भी नहीं कर, डिफाइन भी कर लेंगे। आर से टी तक जाएंगे तो मान लेते हैं ये आर से टी तक की डिस्टेंस बहुत छोटी है, डेल्टा एक्स, क्योंकि एक्स एक्सिस के पैरेलल है, इसे मैंने डेल्टा एक्स मान लिया। और टी क्यू जो है वो वाई एक्सिस के पैरेलल है, इसलिए मैंने उसको डेल्टा वाई मान लिया। क्योंकि ये मोशन एक प्लेन पे है तो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे भी आप चल रहे होंगे और वाई एक्सिस पे भी आप चल रहे होंगे। अगर स्ट्रेट लाइन में होता तो या तो आप एक्स एक्सिस में चल रहे होते या तो आप वाई एक्सिस पे चल रहे होते। यहाँ पे दोनों हैं, प्लेन की बात की गई है, है ना। यहाँ पर जो आर टी आपका है, आर से टी तक की जो डिस्टेंस है वो जो आप वो आर से जो क्यू आप कर्व पे चल के गए थे, ये जो एरो बनाया है, आर क्यू का वो रिजॉल्व पार्ट होगा, ठीक है। Resolve part of R Q on X axis है, resolved part of R Q parallel to X axis है, ठीक है। ये एक्स एक्सिस का रिजॉल्व पार्ट है, एक्स एक्सिस पर रिजॉल्व पार्ट है हमारे आर क्यू का। और जो हमारा टी क्यू है वो क्या है, resolve part of R Q parallel to Y axis है।
तो देखिए थोड़ी देर के लिए अगर मैं मोशन दोनों डायरेक्शन पे मानूँ, एक्स एक्सिस के पैरेलल भी और वाई एक्सिस के पैरेलल भी, तो थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूँ कि जो यू मान रहा हूँ वो यू हमारा एक मोशन है एक्स एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ u is equal to limit delta t tends to zero, और जब मैं आर से टी तक गया, you can say that R T ना लिख करके मैं डायरेक्टली डेल्टा एक्स लिख दूँ, तो विद रिस्पेक्ट टू टाइम अगर बात करें तो यानी यहाँ पर d x by d t होगा, और d x by d t को हम, ठीक है, तो जैसे हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन मोशन में बात की थी बिल्कुल ये वैसा ही है। तो इसे मैं डायरेक्टली एक्स डॉट लिख दे रहा हूँ क्योंकि एक्स एक्सिस पे तो एक्स डॉट हो गया। अब इसे ही मैं सेम अगर वाई एक्सिस के लिए मान लेता हूँ वी है ये, ठीक है, तो वी उसके केस में लिमिट डेल्टा टी, टाइम तो उधर भी उतना ही लग रहा होगा, है ना, delta y upon delta t, simply इसे मैं वाई डॉट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो मोशन मैंने टू डी में किया और उसके दो पार्ट निकले, मतलब उस वेलोसिटी के, उस स्पीड के दो पार्ट निकले, रिजॉल्व पार्ट जिसे एक्स डॉट और वाई डॉट बोल सकते हैं आप। लेकिन हम लोगों ने इससे पहले स्टैटिक्स में सीखा हुआ है और, और भी पहले सीखा हुआ है, रिजल्टेंट आपको याद आ रहा होगा। जिसने फर्स्ट चैप्टर स्टैटिक्स का नहीं पढ़ा वो जाकर पढ़ ले, नहीं तो आपको Dynamics समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब है अगर आपने मोशन किया है और उसे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में रिजॉल्व कर लिया है तो उसका टोटल मोशन जो होगा वो रिजल्टेंट निकालने पे आएगा। तो रिजल्टेंट निकाल लेते हैं, तो इसका रिजल्टेंट हम लोग लिखने वाले हैं, चलिए देखते हैं। तो लेट मान लेते हैं let V capital V be the resultant, ठीक है, रिजल्टेंट यही हो गया आपका। तो अब ये रिजल्टेंट कैसे होगा भाई, V square is equal to आपका जो पहली वेलोसिटी है दैट इज़ यू स्क्वायर लिख लो आप, U square plus V square, two U V cos theta, यहाँ पे कॉस थीटा की वैल्यू नाइन्टी है तो वो हट गया ऑटोमेटिक, ठीक है। सो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, V is sorry capital V है, ये ध्यान रखिएगा थोड़ा, capital V is equal to under root of x dot square plus y dot square. Dot लगाना मत भूलिएगा अगर आप ऐसे लिखना चाहते हैं, या फिर ऐसे नहीं मन है आपका तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, क्या, d x upon d t whole square plus d y upon d t whole square, ठीक है, आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये आपका वेलोसिटी आ गया, स्पीड आ गया, किसके केस में, motion in a plane. Plane के केस में, टू डी के केस में वेलोसिटी जब निकाली जाती है तो उसके दो कंपोनेंट आते हैं, एक एक्स एक्सिस पे और एक वाई एक्सिस पे। एक्स वाले को एक्स डॉट, वाई, वाई वाले को वाई डॉट लिखते हैं और उसका जब रिजल्टेंट निकालते हैं तो ये आता है, ठीक है। एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, देखिए यहाँ पर अगर मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए जो हमारा डेल्टा एक्स है या आर टी है या फिर जो हमारा एक्स एक्सिस है, या यूँ बोले ये एक्स एक्सिस के पैरेलल डेल्टा एक्स है ना, वो अगर डायरेक्शन ऑफ मोशन के साथ कोई एंगल बनाए, लेट से ये एंगल बनाता है फाई, मान लेते हैं फाई एंगल बनाता है, ठीक है।
सॉरी साई बोलते हैं ना इसे, फाई तो अलग होता है, फाई तो ये होता है, ठीक, साई एंगल बनाता है। तो इस टेन साई को अगर आप निकालना चाहते हो तो delta y upon delta x कर दो, है ना, ये तो करेंगे। यानी आपकी जो स्पीड है वाई एक्सिस पे और जो स्पीड है आपके एक्स एक्सिस पे, उसको रख के आप निकाल लो, है ना। और एक चीज़ और ज़रा ध्यान से समझिएगा, अगर ये जो हमारी वेलोसिटी, सॉरी, जो हमारी डिस्टेंस है एक्स एक्सिस पे डेल्टा एक्स है, वाई एक्सिस पे डेल्टा वाई है, तो हमारा साई भी डेल्टा ही वाई, डेल्टा साई होना चाहिए ना। और डेल्टा क्यों? क्योंकि ये बहुत छोटी छोटी डिस्टेंसेस है। मैंने आपको भले ही बड़ा करके दिखाया, और ये है कितनी छोटी, मैं बहुत छोटा सा कर्व यहाँ आपको बना के दिखाता हूँ, ये इतनी छोटी है कि आपको आंखों से देख पाना थोड़ा मुश्किल है। ये डेल्टा वाई हो गया और ये डेल्टा एक्स हो गया, तो एंगल भी बहुत छोटा ही बनेगा भाई, है ना। तो आपको बताता हूँ, देखिए ये एक वैल्यू है, आप पहले से जानते हो, क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा स्लोप, ये वही फॉर्मूला है, ठीक है। स्लोप का फॉर्मूला होता था, ये वही फॉर्मूला यहाँ पे प्रूफ होने वाला है, आपको दिखाता हूँ। देखिए अगर मैं बात करता तो अगर tan psi, tan delta psi लिखूंगा, ठीक है, is equal to limit delta t tending to zero, तो आपका जो वाई एक्सिस पे वी वाई डॉट हो जाएगा और एक्स एक्सिस पे एक्स डॉट हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही आप लिमिट हटाओगे इधर से भी और उधर से भी, इधर भी लिमिट मैं अप्लाई कर देता हूँ क्योंकि वो छोटे से पार्ट की बात की ना, जब लिमिट अप्लाइड हो जाएगी तो यहाँ पे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, डेल्टा यहाँ से हट भी जाएगा। सिंपली आप लिखोगे tan psi is equal to, और वाई डॉट को क्या लिख सकते हो आप, जरा सोच के बताऊँ। वाई डॉट आपका होता है देवर या delta y upon delta t, और जो एक्स डॉट होता है वो delta x upon delta t है। अब डेल्टा टी से डेल्टा टी कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद जब आप आंसर लिखोगे तो क्या लिखोगे, delta y upon delta x, और जब टी हट गया तो लिमिट भी हट गई, तो उसको सिंपली आप d y upon d x लिख सकते हो, and this will be your slope, ठीक है। और ये आपको याद होगा, आपने पढ़ा भी हुआ है, क्लास ट्वेल्थ में था, ठीक। देखिए यहाँ पे टेन बताने का एक और मतलब है, यहाँ पे टेन का मतलब, टेन को आप लोग जानते हो फुल फॉर्म इसका टेंजेंट होता है। तो आपको पता होना चाहिए जो आपका मोशन होता है किसी भी कर्व पर, किसी भी कर्व पर अगर आप मोशन की बात करो, लाइक कोई भी एक कर्व ले लिया आपने इस तरीके से बना हुआ, ठीक है, और आप उस पर मोशन की बात करते हो तो आपका पार्टिकल भले ही ऐसे चल रहा हो, लेकिन जहाँ भी आपका पार्टिकल होगा वहाँ पे एक टेंजेंट लाइन खींच रहे होंगे, उसकी जो डायरेक्शन होगी वो उस पॉइंट पे टेंजेंट लाइन पर डिपेंड करेगी, उसका जो चेहरा हुआ या फिर उसका हेड जो होगा वो उसी डायरेक्शन में होगा। और इसी को आप स्पर्श रेखा भी बोलते हो, इंग्लिश में टेंजेंट भी बोलते हो, इसीलिए यहाँ पे टेन का इस्तेमाल होता है, ठीक है। टेंजेंट से ही पता चलता है कि वो उसका मुख या उसका शीर्ष या हेड किधर तरफ है, कौन सी डायरेक्शन में है, ठीक है।
इसका एक और पॉइंट है एक्सेलरेशन, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और अगले पॉइंट्स पे भी आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए आप लोग इसको एंजॉय करिए वीडियो को, जितना हो सके आप शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड्स में, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक्स की हमेशा डिमांड रहती है, और कमेंट तो आप लोग करते ही हो, और करना जितना ज़्यादा हो सके। हर कमेंट का मैं आपको रिप्लाई ही दूंगा। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम पे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, आप लोग भी उससे पीछे ना रह जाओ, आंसर आपको भी मिलता रहे, ठीक है। Dynamics का एक चैप्टर स्टार्ट हो गया है, बहुत जल्द एक से मतलब दो से तीन वीडियो में भी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। वीडियो पर बने रहें और लाइक करते रहें, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अगले वीडियो में, अगले वीडियो का इंतज़ार करिए, तब तक के लिए थैंक यू।